दिवाली के त्यौहार में शक्करपारे और नमकपारे घर पे नहीं बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम परफेक्ट हंड्रेड परसेंट क्रिस्पी और मज़ेदार बनने वाली ये शक्करपारे और नमकपारे की रेसिपी। दोनों को बनाना बहुत आसान है और आप एक बार बनाएंगे तो हर साल आप इसी रेसिपी को ट्राई करेंगे।
तो चलिए आज की दिवाली स्पेशल शक्करपारे और नमकपारे की रेसिपी को शुरू करते हैं।
शक्करपारा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप मैदा लिया है। आप चाहिए तो आटा और मैदा मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हम इसमें एक कप पिसा हुआ चीनी, तो दो कप आटा या मैदा के लिए एक कप पिसा हुआ चीनी इस्तेमाल करना है। चीनी को मैंने मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है, ख़रीदा नहीं है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे। तो इलायची को कूट के या फिर रेडीमेड पाउडर डाल दें। इसे भी मिला दें अच्छे से। इसके बाद हम इसमें घी डालेंगे। तो घी को ना हल्का गर्म करके पिघला ले। तो यहाँ पे आधा कप से थोड़ा सा कम आपको घी डालना है, मतलब वन थर्ड कप एकदम परफेक्ट रहेगा। घी डालने के बाद हम क्या करेंगे कि इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। घी को हथेलियों से ऐसे रब करके मैदे में मिक्स कर दें। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें दूध डाल के इसका एक डो बना देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए ऐसे मुट्ठी बांधे ना तो ये जो मैदा है वो ऐसे बंध जाना चाहिए। तो यहाँ पे अब दूध डालें और दूध डाल के इसका एक डो बना लें। इसे गूंदना नहीं है, बस ऐसे मिक्स करके और डो बना के एक घंटे के लिए रख देना है। एक घंटे बाद हम इसे गूंद के रोल करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे मिक्स कर दिया और इसके बाद ढक दें। ध्यान रहे कि डो को हमें सॉफ्ट नहीं लगाना है। एक घंटा होते ही हम इसे वापस एक बार गूंद लेंगे। तो ये डो जो है ना वो थोड़ा कड़ा रहेगा, इस बात का ध्यान रखना आपको। और यहाँ पे ऐसे ये लोई ले ले, ये देखिए थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, लेकिन इस तरीके से अगर शक्करपारे आप बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट क्रिस्पी बनेंगे और खाने में भी बहुत ही क्रंची लगेंगे। तो अब इसे रोल करने के लिए किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें घी डाला है। तो आप इसे थोड़ा सा ताकत लगा के ऐसे रोल कर ले, किसी भी शेप में रोल करें क्योंकि हमें इसे कट ही करना है। तो यहाँ पे डो हमने स्मूथ नहीं लगाया था जिसकी वजह से ऐसे किनारे जो है वो ऐसे फटे फटे आएंगे। तो किनारों को आप निकाल दें और जितना पोर्शन जो है वो अच्छे से रोल हुआ है उसे हम कट करके शेप दे देंगे। ध्यान रहे कि ये जो शक्करपारा है ना उसे बहुत ज़्यादा बारीक यानी पतला नहीं रोल करें, थोड़ा थिक रखें। और इसके बाद आप इसे अपने मनपसंद के शेप के हिसाब से काट सकते हैं, जो डिज़ाइन आपको पसंद है। मैं यहाँ पे ये स्क्वायर कुकीज़ कर रही हूँ ताकि ये दिखने में अच्छा लगेगा, क्योंकि हमने इसको थोड़ा सा थिक रखा है तो जब आप इसे फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा दिखता है। तो यहाँ पे ये किनारों को निकाल दें और वापस जो डो बचा है उसे वापस आप गोल करके गूंद लें। इस तरीके से हम सारे शक्करपारा को रोल कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो आपने देखा कि हमने डो को बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं किया है, उसके बावजूद भी हमने इसे बनाया। और यहाँ पे इसे हल्के गर्म तेल में डालना है, बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं होना चाहिए। तेल जो है वो मीडियम फ्लेम पे रखें और इसके बाद ऐसे हल्के हाथों इसे ऐसे घुमाते रहें।
ध्यान रहे लास्ट के एक मिनट हमें थोड़ा तेज़ आंच पे इसे फ्राई करना है। पहले धीमी आंच पे ऐसे पलट पलट के दोनों साइड से ब्राउन होने दें। इसे फ्राई होने में समय लगता है तो थोड़ा सा पेशेंस रखें, हड़बड़ी नहीं करें। अगर आप तुरंत इसे ब्राउन कर देंगे ना तो ये तुरंत ऐसे दिखने में तो ब्राउन हो जाएगा, लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा तो खस्ता नहीं होंगे। तो इसीलिए आप ऐसे बीच बीच में इसे ऐसे पलटते रहें और धीमी आंच पे आप इसे फ्राई करें। जैसे ही इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा, ये आप देख सकते हैं, तभी हमें गैस को थोड़ा सा तेज़ कर देना है लास्ट के दो मिनट। तो हमने इसमें दूध डाला है, पिसा हुआ चीनी डाला है, जिसकी वजह से इसका कलर जो है वो तुरंत ही ब्राउन होगा, जिसकी वजह से हमें इसे मीडियम या हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना होता है, धीमी आंच पे फ्राई करना होता है। बस लास्ट के एक मिनट आप इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें। तो ये हमारा शक्करपारा जो है वो बन के तैयार हो गया। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। और सेम प्रोसेस से हम सारे शक्करपारा को फ्राई कर लेंगे। तो है ना इसे बनाना आसान, बस आटा गूंदने का जो प्रोसेस है वो आपको ध्यान में रखना है। और इसे आप निकाल के ना ऐसे जाली पे रखें ताकि ये ठंडा होने के बाद भी क्रिस्पी रहे, क्योंकि इसका जो एक्स्ट्रा तेल है वो नीचे से निकल जाता है। और ये हमारा बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही अच्छा दिखने वाला शक्करपारा जो है वो बन के तैयार हो गया। ये देखिए जो हमने स्क्वायर शेप में काटा था ना, उसकी वजह से ये कितने अच्छे दिख रहे हैं। आप इस शक्करपारा को स्टोर करके दो हफ्ते तक आराम से रख सकते हैं एयर टाइट जार में। तो आप इस दिवाली में शक्करपारा की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, परफेक्ट खस्ता और खाने में बहुत ही अमेजिंग। namak para बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप मैदा लिया है। आप चाहिए तो आटा और मैदा मिला के ले सकते हैं। एक छोटा चम्मच अजवाइन डाल दें, एक छोटा चम्मच नमक डाल दें या फिर स्वाद के अनुसार, और इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे पहले। जैसे ही अच्छे से मिल जाएगा हम इसमें डालेंगे तेल। तो एक चौथाई कप के करीब आपको इसमें तेल डालना है। ध्यान रहे इसमें घी का इस्तेमाल नहीं करना है, तेल का ही इस्तेमाल करें, उसी में ये namak para जो है वो बहुत अच्छा बनता है। तो यहाँ पे तेल डालने के बाद हम इसे पानी से गूंद लेंगे। ध्यान रहे कि इसका जो डो है वो हमें कड़ा गूंदना है। जब भी आप शक्करपारा या namak para बनाएं तो डो को कड़ा गूंदे, सॉफ्ट नहीं गूंदे। ये देखिए इतना कड़ा आपको गूंदना है और बहुत ज़्यादा ना मलना नहीं है, बस ऐसे समेट लेना है एक जगह और उसके बाद ढक के एक घंटे के लिए रख देना है। उसके बाद आप इसे रोल करें। तो यहाँ पे आप इसे ऐसे ढक दें किसी भी चीज़ से और एक घंटे के लिए रेस्ट करने दें। एक घंटा होते ही हम इसे ऐसे वापस एक बार मिक्स करेंगे और थोड़ा सा इसे गूंद के स्मूथ कर लेंगे। तो हमने इसमें तेल इस्तेमाल किया है ना, जिसकी वजह से ये आराम से ऐसे स्ट्रेच हो जाता है। ये देखिए, तब हम इसकी लोई बना लेंगे। तो यहाँ पे इतनी क्वांटिटी में मैंने दो लोई बनाई है मीडियम साइज की। और अब हम चलते हैं इसे रोल करने के प्रोसेस में। तो रोल करने के लिए ना आपको तेल घी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, क्योंकि हमने इसमें तेल डाला है तो ये बहुत ही आसानी से ऐसे रोल हो जाएगा। आप इसे कैसे भी रोल करें, क्योंकि हमें इसे काटना भी है तो शेप की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप इसे थोड़ा पतला रोल करें।
ये देखिए, तो अब हम इसे काट लेंगे। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसमें कट लगा सकते हैं, जैसा डिज़ाइन आपको पसंद है। तो यहाँ पे मैं इसे नॉर्मल डिज़ाइन दे रही हूँ। आप इसे चाहिए तो डायमंड शेप में काटें, स्क्वायर शेप में या फिर ऐसे रेक्टेंगल शेप में। अगर आपको मून शेप चाहिए ना तो किसी बॉटल के कैप से आप इसे मून शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे इन सारे नमक पारा को ऐसे निकाल लें एक प्लेट में। ये देखिए, बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। तो इसी तरीके से आप सारे नमक पारा बना लें। और अब हम चलते हैं ना तलने के प्रोसेस में। तो तलने के लिए ना तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम हल्का गर्म तेल में आप एक नमक पारा डाल के देखिए। जब इतना बबल्स आ रहा है मतलब ये टेम्परेचर एकदम परफेक्ट है। तेल अगर ज़्यादा गर्म होगा तो ये तुरंत ब्राउन हो जाएंगे और जब आप इसे फ्राई करके निकालेंगे ना तो ठंडा होने के बाद ये खस्ता नहीं रहेंगे, सॉफ्ट होने लगेंगे। इसीलिए आप इसे पेशेंस के साथ धीमी आंच पे फ्राई करें। ऐसे लगातार इसे पलटते रहें। जब इसका कलर जो है वो हल्का सा सुनहरा दिखने लगे तब आप गैस को थोड़ा सा तेज़ कर सकते हैं, लेकिन शुरुआत में नहीं करना है, धीमी आंच पे ही आपको इसे फ्राई करना है। जब भी आप समोसे की दुकान में देखेंगे ना तो जो हलवाई है वो हमेशा धीमी आंच पे समोसे को तलते हैं। उससे क्या होता है, समोसे के ऊपर बबल्स नहीं आते। तो यहाँ पे ये हमारा नमक पारा जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए, इतने कलर पे ही आपको निकाल लेना है। और आप इसे ऐसे स्ट्रेनर पे निकालें ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकल जाए और ये बहुत ज़्यादा दिनों तक खस्ता रहे। तो ये हमारा सुपर क्रिस्पी बहुत ही टेस्टी नमक पारा जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये आप देख सकते हैं कलर एकदम परफेक्ट है और क्रिस्पीनेस तो आपको दिख ही रहा होगा। फिर भी आपके तसल्ली के लिए मैं यहाँ पे आपको ये जो नमक पारा है वो तोड़ के दिखाती हूँ, है ना। तो आप इस दिवाली में इस नमक पारा की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली और आपको दोनों को बहुत पसंद आएगी।